तो राधे राधे फैमिली, फिर से एक और फुल वीडियो लेकर आ चुकी हूँ। तो देख सकते हो आज मैं एक और बर्फ़ी बनाने जा रही हूँ। तो आप लोगों ने मेरी अक्सर वीडियो में देखी होगी कि मैं बर्फ़ी बहुत बनाती हूँ। तो जी हाँ, मुझे खाना पसंद है, बट पता है मैं डाइट की वजह से खाना नहीं, नहीं खा पाती हूँ। तो मेरे घर में ना सबको मीठा खाना बहुत ज़्यादा पसंद है और बर्फ़ी तो खासकर। तो आज मैं paneer ki barfi बनाने जा रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने पनीर लिया हुआ है लगभग तीस रुपये का, उसको अच्छे से मैशअप करके कढ़ाई में डाल दिया है। आधा कप मैंने इसमें दूध डाल दिया है और इसको तब तक हमें पकाना है जब तक ये एब्जॉर्ब ना करे, ठीक है। तो इसको हमें पकाते रहना है। तो इस वीडियो को आप लोग फुल वॉच करना, बहुत ही आसान रेसिपी है, ओनली तीन चीज़ों से मिलकर ये रेसिपी बनी हुई है। और बर्फ़ी आप खाओगे ना तो यकीन नहीं मानोगे, इतना यमी लगेगा कि सारी बर्फ़ी फेल है। अगर आपको यकीन ना हो तो इस वीडियो को फुल देखना और बना के ट्राई करना, ठीक है, तब आपको यकीन होगा कि बहुत ही अमेजिंग बर्फ़ी मैंने बताया है आप लोगों को। तो चलो इसको हम फुल करते हैं, बट आप लोगों से एज़ यूजुअल हमेशा की तरह यही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा रिस्पॉन्स दिखाएं ताकि मुझे मोटिवेशन मिले। इसमें हम चीनी भी डाल देते हैं, ज़्यादा चीनी मत डालना, ठीक है, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा एडजस्ट कर लेना, ठीक है। अब इसको हमें अच्छे से मिक्स करते रहना चाहिए, तो जो भी पीसीज में है ना वो बिल्कुल बारीक हो जाए, तो इसीलिए मैं इसको अच्छे से चला रही हूँ ताकि जले भी ना हमारा, क्योंकि अंदर से अच्छे से पकना भी ज़रूरी है, तभी इसमें स्वाद आएगा। तो आप लोगों को मेरी वीडियोस कैसी लगती है कमेंट में बताओ गाइज। आजकल मैं बड़ी प्रॉब्लम में चल रही हूँ, पता नहीं क्यों कुछ भी करने का मन नहीं हो रहा है, I don't know. कुछ होता है ना लाइफ में, कभी-कभी काम करने का मन ही नहीं हो रहा होता है, जबकि पता नहीं जो विधि का विधान है मुझे पता है वही होना है, बट यार क्या करूँ, लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स चल रही हैं, कुछ भी करने का मन नहीं कर रहा है, बट ज़बरदस्ती करना पड़ता है। काम को नहीं छोड़ सकते हैं, चाहे हमारा मूड कैसा हो, चाहे हमारे लाइफ में कितनी भी प्रॉब्लम्स हो, हमें काम करते रहना चाहिए। बस अब खुद पे बिलीव है यार, ये लोग ना बहुत मतलबी हैं, लोगों पे अब यकीन नहीं है मुझे, मुझे बस अब खुद पर ही यकीन है। जो मैं कर सकती हूँ वो अपना हंड्रेड परसेंट दूंगी मैं अपने काम में, अपने जो भी है मेरा पैशन है, सब में हंड्रेड परसेंट देना चाहती हूँ। अब मैं खुद के बारे में सोचना चाहती हूँ, क्योंकि जो भी आसपास के लोग हैं ना बहुत ही घटिया और वाहियात हैं। इन लोगों ने बहुत ही मतलब जैसा सोचा था ना वैसी ज़िंदगी नहीं चल रही है, पता नहीं क्यों जैसा सोच रही हूँ उसका हमेशा उल्टा हो रहा है। और बस इसी बात पे सब्र है कि जो होता है अच्छे के लिए होता है, सब तो यही बोल रहे हैं कि भगवान कुछ छीनते हैं तो देते हैं, अब तक तो हमेशा छीनते आए हैं, देखती हूँ कि क्या दे रहे हैं मुझे वो। तो इसमें मैं मिल्क पाउडर ऐड कर दूंगी, ठीक है, इससे टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाएगा। एक पैकेट मिल्क पाउडर मैंने इसमें ऐड कर दिया है। फिर इसको हमें दस मिनट तक चलाते रहना है। तो जी हाँ, मैं आपसे बात कर रही थी अपने लाइफ के बारे में, क्योंकि गाइज़ यहाँ पे जितने लोग हैं और मेरे प्लेटफॉर्म से कनेक्ट नहीं है, तो मैं यहाँ पे भी कुछ अपने दिल की बातें कर लिया करती हूँ, क्योंकि आप लोग मेरी फैमिली हो और आप लोगों से मैं शेयर करती हूँ तो मुझे दिल हल्का सा हो जाता है, मुझे अच्छा सा फील होता है, इसीलिए मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ। गाइज़ आजकल लाइफ में कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा, बहुत ही मैं डीप मतलब क्या बताऊँ डिप्रेस्ड फील कर रही हूँ।
तो बट फिर भी मेरा काम है वो मुझे करना पड़ रहा है, कैसे भी अपने आप को उठा के कि बस कैसे भी उस जोन से मैं बाहर निकलना चाहती हूँ, बट मुझे बहुत वक्त लग जाएगा यार। देखते हैं कि क्या होता है, ज़िंदगी मुझसे क्या करवाना चाह रही है। जैसा मैं चाहती हूँ ना वैसे एक भी चीज़ नहीं होता मेरे अकॉर्डिंग। सब लोग यही बोलते हैं कि जो भी होता है अच्छे के लिए होता है, भगवान छीन देंगे, जो छीन रहे हैं ना एक एक उससे इतना बड़ा देंगे ना कि मैं कभी एक्सपोज ही मतलब एक्सपेक्ट ही नहीं कर सकती हूँ। तो अब इसी बात पे सब्र है कि देखती हूँ कि अब तक तो उन्होंने जो भी छीना है उससे क्या मुझे बेहतर दे देते हैं। पता नहीं यार, कुछ भी अच्छा नहीं फील हो रहा है, कुछ भी करने का मन नहीं हो रहा होता है, एनी टाइम ओवर थिंकिंग होती रहती है। तो इधर हमारा बनकर रेडी हो चुका है, तो इसको ठंडा कर देंगे। ठंडा होने के बाद मैंने यहाँ पे देख सकते हो एक मोल्ड लिया है और उस मोल्ड में ट्रांसफ़र कर दूँगी जो भी जितना भी बनाया है। मेरा क्वांटिटी बहुत कम था तो मैंने छोटा वाला एक मोल्ड जो बिस्किट में से निकलता है वो मोल्ड मैंने यूज़ किया है। अगर आपके पास ज़्यादा हो तो बड़ा मोल्ड ले सकते हो, ठीक है। इससे हमारा बर्फ़ी का परफेक्ट शेप आ जाता है। मैं इसीलिए इसी में बर्फ़ी बनाती हूँ ज़्यादातर, ठीक है, जो मेरे पास मटेरियल कम हो तो, ठीक है। तो गाइज़ यही है लाइफ में ना, जो भी सिचुएशन आए ना उसको बस हमें डील करते रहना चाहिए और अपना काम करते रहना चाहिए। अगर काम छोड़ देंगे ना तो और ज़्यादा हम, हमारा माइंड और ज़्यादा ओवर थिंकिंग मतलब करता रहता है। ये जो भी अगर आप कुछ आपके साथ प्रॉब्लम चल रही है तो बस ना अपना काम करते रहो, जितना ज़्यादा हो सके ना बिज़ी रहो अपने काम में, कि ना किसी की बातें सुनने को मिले, ना कुछ गलत अपने बारे में देखने को मिले। यार बस काम करते रहो, काम करते रहो और एक दिन आपकी कामयाबी आपके कदमों में होगी और आप लोग कहोगे कि सच में यार भगवान ने जो छीना था कुछ अच्छा दिया है। मुझे तो बस उस दिन का इंतज़ार है जब मेरे साथ अच्छा करेंगे। आज तक तो उन्होंने कभी नहीं किया, बट फिर भी उन पर भरोसा है मुझे कि वो जो भी करेंगे ठीक ही करेंगे। और क्या, बस अपना कर्म करना है, एक ना एक दिन तो अच्छा करेंगे ही यार, कभी तो मेरी सुनेंगे, आखिर वो मेरे भी तो भगवान है। बस इसी बात पे सब्र करके मैं अपना काम करती रहती हूँ। Let's see कि क्या होता है मेरी ज़िंदगी में। अगर जब भी अच्छा होगा तो मैं आप लोगों से बताऊंगी ज़रूर, क्योंकि सुख दुख अपने फैमिली को ही बताते हैं और आप मेरी फैमिली ही हो। तो इधर देख सकते हो मैंने फ्रीज़ करके लगभग निकाल चुकी हूँ बीस मिनट बाद। तो इसको कट करते हैं और आप लोग देख सकते हो बिल्कुल परफेक्टली बर्फ़ी का शेप निकला है, ठीक है। तो अभी फाइनली हमारा पनीर वाला बर्फ़ी रेडी हो चुका है। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना, और टेस्ट तो मैं आपको बता नहीं सकती, उसके लिए आपको बनाना पड़ेगा, ठीक है। इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना प्लीज़, मेरी भावनाओं को समझो। इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर करो, लाइक करो, ठीक है। प्लीज़ आप लोगों का सपोर्ट शायद जो मेरे ऊपर बीत रही है उससे मैं थोड़ा बाहर निकल पाऊँ।